ं तो वित्री कालब जो है वह कौन सा कालब होता है कि कहते है कि वित्री के जिसमें वितर के रकान जिस लेकिन अगर सारे वितर के रिकान अगर यहां पर जीरो होता तो यह फिर विद्री कालब होना था अगर विद्र के रिकान जो है एक भी विद्र का रुकन अगर गयर सिफर हो जाए अगर मसाल के तोर पर अगर यह एक कालब है ठीक है इसमें जो है सिफर एक दो एक फिर सिफर फिर तीन एक दो तीन अब देखो विद्र के रिकान दो सिफर है एक गयर सिफर है ठीक है तो इसको भी हम जो है वो वित्री कालब कह सकते है ठीक है क्के कम अज़ कम एक रुकन भी अगर गयर सिफर हो जाए और गयर सिफर हो जाए तो वो वित्री कालब है अब यह स्केलर कालब है μटलार के जैसे हो आदेवे रिकान के अधिसमों करा सबक्राइभाताय को मिए टार जैसे हैं मतनी श्und मतलब के यह को क्षिए धुद्व हो यहांपे N विटर के घजाए है है फैक ठीक है अब यहां पर दो है तो सारे वितर के रिकान क्या है दो दो ही है ना तो यह स्केलर कालब यहां पर तीन है अगर यहां पर दो होता तो यह स्केलर कालब होना था नहीं ना समय लागी अगर वितर के रिकान एक जैसे हूं तो वह फिर कौन सा कालब होता है स्केलर कालब वहदानी का मैंने आपको पहले बताया था कि अगर वितर के इरकान एक-एक हों तो वह वहदानी कालब होता है ठीक है अब हम इसमें आएंगे तो देखते हैं कि यह स्केलर कालब है क्योंकि इसके वितर के इरकान एक जैसे हैं यह कौन सा है यह वितरी कालब है समस आ गई? छीक है?